नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त Vijay Vidrohi. Rajasthan की शेखावटी क्षेत्र की तीन लोकसभा सीटों में पिछली बार bjp ने Congress का सूपड़ा साफ कर दिया था, लेकिन इस बार बदली हुई परिस्थितियों में किसका सूपड़ा साफ होगा? अगर विधानसभा चुनाव के नतीजों को देखा जाए और जनता से जुड़े हुए मुद्दों पर जोर दिया जाए तो Congress का हाथ भारी पड़ता आज की तारीख में दिखाई पड़ता है। लेकिन आगे क्या होगा जानना दिलचस्प है, इसकी विवेचना करने की कोशिश करते हैं। तो शेखावटी में कुल मिलाकर आप जानते हैं तीन सीटें आती हैं, चूरू, सीकर और झुंझुनू की। bjp के लिहाज से देखा जाए तो इस बार बड़ा विचित्र है और Congress के लिहाज से देखा जाए तो Congress को जो लग रहा है कि पहली सीट अगर वो लोकसभा की पिछले दो चुनाव को देखते हुए अगर पहली सीट में जहां उसका खाता खुल सकता है तो वो चूरू की सीट है। ऐसा क्यों कहा जा रहा है, विवेचना करेंगे। लेकिन bjp के एंगल से देखें तो चूरू की सीट पर bjp के राहुल कस्वां और उनका परिवार जो तीस साल से इस सीट पर कब्जा करता रहा है वो Congress के साथ है। Congress के टिकट पर राहुल कस्वां चुनाव लड़ रहे हैं। झुंझुनू की बात करें तो लोकसभा के उनके सांसद विधानसभा चुनाव हार गए थे bjp के, तो उनका टिकट काट दिया गया है। सीकर की बात करें तो bjp ने सुमेधानंद सुमेधानंद सरस्वती पर फिर से दांव चला है, यानी पिछली तीन में से एक चेहरा पुराना है, बाकी दो चेहरे bjp के नए हैं। अगर इतनी ही गारंटी है तो नए क्यों हैं? अगर bjp पच्चीस की पच्चीस सीटें जीत रही है Rajasthan की, तो चूरू में प्रधानमंत्री की सभा जानबूझकर क्यों कराई गई और चूरू की सभा में प्रधानमंत्री ने सीकर की सभा सी, सीकर लोकसभा सीट का भी हवाला क्यों दिया और झुंझुनू लोकसभा सीट के प्रत्याशी को भी जिताने की अपील क्यों की? बड़ा मुद्दा है। अब राहुल कस्वां bjp के थे, अब Congress की तरफ से चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन बहुत टैक्टिकल अंदाज में चुनाव लड़ रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि राहुल कस्वां को Congress के लोग वोट देंगे नहीं, bjp छोड़कर चले गए तो bjp का कार्यकर्ता वैसे ही साथ छोड़ चुका है, तो हालत खराब हो जाएगी। लेकिन दूसरे लोगों का तर्क है कि राहुल कस्वां की आप पॉलिटिकल स्ट्रेटेजी देखिए, वो मोदी की बुराई नहीं कर रहे, वो bjp के खिलाफ भी नहीं बोल रहे, एक शब्द नहीं बोल रहे, वो Congress के पक्ष में भी बढ़ चढ़कर बयान नहीं दे रहे, वो सिर्फ और सिर्फ काका भतीजे की लड़ाई बताई जा रही है। काका यानी राजेंद्र राठौड़, उनकी आलोचना कर रहे हैं, राजेंद्र राठौड़ को वो कोस रहे हैं, उनको विक्टिम कार्ड खेलते हुए राजेंद्र राठौड़ के लिए कह रहे हैं कि साहब इसने, इस अकेले शख्स ने अपनी तानाशाही चला रखी है, इस अकेले शख्स ने आ, आ, पार्टी से आगे चलकर आगे बढ़कर जो बयानबाजी की और तमाम चीज़ें मुझे नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, और इस अकेले शख्स ने मेरा टिकट काटा और आज तक bjp के नेता नहीं बता पाए कि मेरा टिकट काटा क्यों गया है।
तो राहुल कस्वां की अच्छी स्ट्रेटजी है। इस स्ट्रेटजी को bjp के नेता भी, प्रधानमंत्री भी समझ रहे हैं और प्रधानमंत्री भी राहुल कस्वां के खिलाफ एक शब्द नहीं बोले। bjp के उम्मीद उम्मीदवार देवेंद्र झांझरिया के साथ करीबी संबंध बताया, उनको गरीब माँ का गरीब बेटा बताया, तमाम चीजें की, लेकिन कस्वां के खिलाफ एक शब्द नहीं बोले। कस्वां तो खैर एक शब्द बोल भी नहीं रहे, क्योंकि वो जानते हैं कि नहीं बोलेंगे तो इससे bjp का वोटर, bjp का समर्थक, bjp का वोटर और कुछ हद तक bjp का कार्यकर्ता भी विक्टिम कार्ड से प्रभावित होगा और राहुल कस्वां के साथ आएगा, क्योंकि इसमें से अकेले वो नहीं है जो काका की राजनीति से उत्पीड़ित हुए हों। एक बड़ा वर्ग है चूरू में जो काका की राजनीति से आहत है, ऐसा bjp खेमों में माना जाता है। अब कितनी सच्चाई है पता नहीं। राहुल कस्वां पहले आगे चल रहे थे, ठीक ठाक आगे चल रहे थे। देवेंद्र झांझरिया के पक्ष में मोदी जी चुनावी सभा करने आए तो देवेंद्र झांझरिया के पक्ष में थोड़ा सा माहौल बना है। जो पहले अकेले थे अब उनको प्रधानमंत्री का साथ मिल गया है। लेकिन क्या प्रधानमंत्री अपने चेहरे की बदौलत ठेल कर ले जाएंगे चीज़ों को, ये देखना दिलचस्प है। वैसे भी ये पूरा जो क्षेत्र है शेखावटी का, ये किसान का क्षेत्र है, सैनिकों का क्षेत्र है। झुंझुनू से देश में सबसे ज़्यादा सैनिक किसी अकेले ज़िले से जाते हैं या सबसे ज़्यादा पूर्व सैनिक कहीं रहते हैं तो वो झुंझुनू जैसा ही जिला है। और वहाँ पर अग्निवीर योजना एक बड़ा व्यापक मुद्दा है। Congress ने अपने घोषणा पत्र में अग्निवीर योजना को खत्म करने की बात कह के बड़ी संख्या में युवाओं का दिल जीता है। यहाँ फैक्ट्रियाँ नहीं है, उद्योग धंधे नहीं है, जबकि दुनिया भर के सबसे अमीर जो भारत के व्यापारी हैं, बिरला बिरला हो और फिर दूसरे लोग हों, गोयनका हो, परसरामपुरिया हो, ये सब यहीं से, मित्तल हो, यहीं से निकले हुए हैं। दूसरा किसान है। कृषि के तीन काले कानूनों का बढ़ चढ़कर शेखावटी के किसानों ने विरोध किया था। तीसरा, Congress ने किसानों को एम एस पी पर खरीद की जो उनकी मांग थी वो पूरी करने की बात कही है, एम एस पी को लीगल राइट बनाने की बात कही है, ना जो स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशों को हूबहू लागू करने की बात की है। तो इससे स्वाभाविक है किसानों का झुकाव Congress की तरफ होगा। तीसरा मुद्दा यहाँ पर पानी को लेकर है। Congress इस पर एक मुद्दा बना रही है कि पाँच साल तक bjp ई आर सी पी को लेकर मोदी जी वादे करते रहे, लेकिन वादे पूरे नहीं किए। bjp कह रही है साहब हमने तो सत्ता में आते ही मध्य प्रदेश के साथ झगड़ा सुलटा दिया, ना केवल ई आर सी पी को पर काम कर दिया बल्कि यमुना का पानी लाने की भी तैयारी हो रही है। तो ये मुद्दा राजनीति से प्रेरित है, दोनों तरफ राजनीतिक बयानबाजियां हो रही हैं। इससे चूरू की जनता, झुंझुनू की जनता, सीकर की जनता कितनी प्रभावित होगी ये देखना दिलचस्प है। झुंझुनू सीट की बात करें तो वहां शुभकरण चौधरी जो उदयपुर वाटी से विधानसभा चुनाव हारे, उनको लोकसभा का चुनाव लड़ाया गया है।
स्वाभाविक है नरेंद्र खीचड़ जो लोकसभा का चुनाव हारे और अपने परिवार के लिए टिकट मांग रहे थे, वो बहुत ज़्यादा खुश नहीं होंगे। कुछ और लोग भी हैं, शुभकरण के चौधरी के खिलाफ कुछ नाराज़गी भी सामने आती रही है। चार बार का विधानसभा का चुनाव लड़े, एक ही बार जीते, और सामने ब्रजेंद्र ओला है, शीशराम ओला के बेटे, उनके पिता चार पांच बार सांसद रहे, किसी भी पार्टी से खड़े हो जाते थे, निर्दलीय खड़े हो गए तो जीत गए, तिवारी Congress से खड़े हो गए तो जीत गए, कहीं से खड़े हो जाते थे जीत जाते थे। वो पार्टी के प्रति मोहताज नहीं थे, पार्टी उनको लेकर मोहताज थी। और कुल मिलाकर ब्रजेंद्र ओला का रुतबा भी ऐसा है, उनके पिता को भी बहुत लोग याद करते हैं। तो लोग कह रहे हैं कि कुछ लोग तो यहाँ तक कहते हैं कि Congress के लिए अगर जीत की संभावना है किसी एक सीट से, तो वो चूरू से ज़्यादा यहाँ की सीट है, झुंझुनू की सीट है। अब कह नहीं सकते, विधानसभा चुनाव के हिसाब से देखा जाए तो झुंझुनू झुंझुनू हो चाहे चूरू हो चाहे सीकर हो, इक्कीस बाईस सीटें हैं कुल मिलाकर, उसमें से पंद्रह सोलह सीटें Congress के हाथ लगी थी, एक सीट बीएसपी के हाथ लगी थी और पाँच छः सीटें bjp के हाथ गई थी। अब सीकर की एक सीट है, Congress ने इसको समझौते में अमरा राम को दिया है, यानी कम्युनिस्ट पार्टी को दिया है। वहाँ का गणित ये है कि अगर कम्युनिस्टों को पक्ष में खुलकर Congress के नेता, Congress के समर्थक आ जाते हैं तो अमरा राम मुश्किल पैदा कर सकते हैं। हालांकि पिछले लोकसभा चुनाव के हिसाब से देखा जाए तो डिफरेंस बहुत है, ये तीनों ही सीटों में डिफरेंस करीब पंद्रह से लेकर बीस बाईस तेईस परसेंट का है वोट का, लेकिन वो पुलवामा के कारण हुआ था। पुलवामा, राष्ट्रवाद, सर्जिकल स्ट्राइक, यहाँ के लोगों का सेना में जाना और राष्ट्रवाद की भावना को जगाना। लेकिन अब मोदी किस किस मुंह से राष्ट्रवाद की भावना को जगाएंगे जब अग्निवीर योजना चला रहे हैं और जिसका भारी विरोध हो रहा है। पहले ज़्यादा बड़ी संख्या में जो छात्र थे वो सेना में चले जाते थे, अब उसमें भी कमी आई है जाने में भी, क्योंकि संख्या कम कर दी गई है। और फिर वो आकर्षण भी नहीं रहा सेना में जाने का अग्निवीर योजना के कारण कि आप चार साल में रिटायर हो जाएंगे, घर बैठ जाएंगे, तो घर बैठकर क्या करेंगे। तो ये कुछ बड़े मुद्दे हैं जो यहाँ काम कर रहे हैं। अब देखना दिलचस्प होगा कि सूपड़ा साफ होगा Congress का लगातार तीसरी बार, या Congress खाता खोलने में कामयाब होगी इन तीन सीटों में, या कम से कम दो सीटें जीतने में कामयाब होगी। क्योंकि चूरू की सीट के जो सियासी लू के थपेड़े हैं वो उठे अगर तो bjp को झुंझुनू में भी झेलने पड़ेंगे और सीकर में भी झेलने पड़ेंगे। मोदी जी कितना इसको इसमें परिवर्तन करके जाते हैं। चूरू की जो सभा के बाद ऐसा लग नहीं रहा कि कोई निर्णायक असर हो गया हो। मोदी जी की सभा का असर जरूर हुआ है, लेकिन कोई निर्णायक असर हो गया हो, जो फेंस सिटर हैं, जो फ्लोटिंग वोटर हैं, वो सब भी मोदी की सभा से प्रभावित होकर मोदी जी के पक्ष में आ गए हों, bjp के पक्ष में आ गए हों, ऐसा भी कोई आसार अभी तक तो कम से कम दिखाई नहीं दे रहे हैं। और Congress का घोषणा पत्र है जो किसानों के पक्ष में है, महिलाओं के पक्ष में है, युवाओं के पक्ष में है, अग्निवीर योजना को खत्म करने की बात कह रहा है। तो ये जो जनता से जुड़े हुए मुद्दे हैं ये निर्णायक होंगे, किसी का चेहरा काम नहीं आने वाला, मुझे तो मोटे तौर पर ऐसा लगता है। शुक्रिया मेरा ये वीडियो देखने के लिए। पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, घंटी जैसी आकृति दबा दीजिए ताकि नया वीडियो आए तो तत्काल आपको जानकारी मिल जाए। आप मेंबरशिप ड्राइव में जा सकते हैं, मेरी आर्थिक मदद की भी कोशिश कर सकते हैं। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।